नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आलोक, स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूटूब चैनल आलूक स्प्लोग पर ये पींक सिंगोनियम है और यहां पर ये पूरी रैक जो है मैंने सारे इसमें सिंगोनियम अपने लगा दिये हैं ये दो में बहुत अच्छी आज की इस वीडियो के अंदर एक बहुत ही कमाल का लिक्विट फर्टिलाइजर आप लोगों के साथ सेयर करने माला हूं जो विल्कुल फ्री में हर दिन आपके घरों के अंदर तयार हो जाता है और उसको नहीं आपको फर्वंटेशन के लिए रखना होता है नहीं जो है उसे और इंस्टेंटली आप उसको लाकर अपने प्लांट्स में यूज कर सकते हैं तो यह है दा किचन के अंदर से निकलने वाला दाल को धोने के बाद बचा हुआ पानी लगभग हर घर में परड़े दाल बनती होगी और रेर केसेज में सायद ना बनती हो परना चाहे अरहर की बने मटर की बने चैने की बने उड़ाद हो मूंग हो मशूर हो कोई ना कोई दाल हर घर में जरूर बनती होगी और उस दाल को बनाने से पहले उसे अच्छे से धूला जाता होगा हलका सा दाल को मसल कर जब पानी में धूला जाता है तो उसके उपर कुछ आवरड सा होता है बिल्कुल हलका सा पाउडर सा वो पानी के अंदर आ जाता है वो जो ठोस्पदात इस पानी के अंदर घुलता है उसके अंदर प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होता है वैसे भी दाल जो है वो प्रोटीन का सबसे हैवी और सबसे अच्छा सोर्स माना जाता है तो प्रोटीन अच्छी मात्रा में होती है, दूसरी चीज इसके अंदर कैलसियम, आइरन, पोटेशियम और अलग-अलग कई तरीके के बिटामिन्स इसके अंदर मिल जाते हैं जिस तरीके से ये मनुष्यों के लिए बहुत जादा फायदे मंद है, उसी तरीके से ये प्लांट्स को भी बहुत जादा फायदा पहुचाती है, हर दिन आपके घर में ये निकलता होगा, तो आप तैंकर लीजिए, एक दिन में जो लिकृट फर्टिलाइजर आपका निकल क तैयार होता है, उसे आप कुछ पौधों में दे दीजिए, कुछ नहीं करना है, हलका सा आपको ऐसे हिला लेना है, और यही मतलब इसको डायलूड भी नहीं करना है, तो इसके अंदर जितने मतलब जो भी तत्तो होंगे, जो भी माइक्रो और माइक्रो, जिस तरीके से हमारे सरीर को फायदे पहुचाते हैं, उसी तरीके से ये हमारे पौधों को भी बहुत ज़्यादा फायदे पहुचाएंगे, पौधों की ग्रोज सही करना हो, पौधों की पतियां अगर डल-डल सी दिखाई दे रही हो, पौधों की पतियां छोटी आ रही ह या फिर फूल वाले पोधों के अंदर फूल ना आण रहा हो फूल में कलीयां बन जा रही हूं लेकिन कलीयां बिना खेले गिर जा रही हो साथ ही साथ white troubling plant है तो उसके अंदर हूं 자उस्च उसके उती हैं उस वरी है उनस्चन आहित कउले इन पोधों को अगर एक दे दिया है तो अब दसमें दिन मैं अपने इन पौधों को दोबारा से ये चीत दे सकता हो और दस दिन के बाद जब इन पौधों का नंबर आएगा तब तक लगभग हमारे गार्डेन के सारे पौधों को ये लिक्विट फर्टिलाइजर मिल चुका होगा तो ये जो पानी निकलता है ये पानी भी वेस्ट नहीं होगा दाल के उपर का जो आवरड होता है वो भी जो हम लोग वेस्ट फेक देते हैं वो भी वेकार नहीं होगा और दोनों ही हमारे पौधों को मिल जाएंगे तो हमारे पौधों को भी फायदा होगा एक चीज में तीन-तीन फायदे अगर आपको मिल जाते हैं, तो उसका इस्तवाल आप क्यों ना करें, तो आप लोग भी अपने fruiting plant, flowering plant, indoor plant, सभी में इसका इस्तवाल कीजिए, बहुत ही कमाल का और बहुत ही बहतर रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा, कैसा लग रहा है मेरा ये वाला portion नीचे सारे philodendone है बिल्कुल किनारे से लेकर और यहां तक इस किनारे तक सारे ये philodendone की varieties है ऊपर जो है सारी singonium की variety है अब मैं सोच रहा हूँ कि एक ऊपर जो है कुछ plants जिनकी मेरे पास और भी varieties त्यार हों वैसे मेरे पास सबसे ज़्यादा फेलर्डेंड ओन एगलॉनिमा और आपके सिंगोनियम की वराइटी जो है वो सबसे ज़्यादा है कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट सेक्षिन में जाके बताईएगा ऐसे किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए बाबाए और टेक केर